विदायक जी से आज मुलाकात का ग्रम ये रहा कि माने नायाले ने आदेश किया था कि मिलकर वकालत नामा साइन करा ले परिजन परिवार कोई एक सदस या फिर अदिवक्ता तो उसकी क्रम में मैं आया था विदायक जी से माने नायाले के लिए वकालत नामा लगना है वो साइन कराया और मोहर वगेरा लग गई विदायक जी का स्वास्त खराब है काफी बिगड़ा हुआ है ठंड लग गई है बुरी तरह और पोस्ट कोविड के टीटमेंट्स उनको म मिलने चाहिए थे वह सब मिले लए लएं तो उसके कारण वर्च चेस्ट में काफी इंफिक्शन है जिसकी वज़े से खांसी है और ठंड की वज़े से ठंडे पानी से नहाना और सब तरह की चीज़े फिर भी विल पावर है स्ट्रॉंग है सारी चीजों को फेस कर रहा है त आज के नाम पर तो सिफ ढूंग होता है आप तस बार बीस बार कहेंगे तब जाकर एक डॉक्टर आएंगे और वो देखेंगे और वह भी थर्मोमीटर लगाएंगे बीपी नापेंगे और चले जाएंगे 2022 का चुनाव बहुत नद्दीक है किस दल से चुनाव लड़ेंग कि इस समय और नदर रहते हुए मैं आप सबके माध्यम से उत्तरप्रदेश के अवां को यह बताना चाहता हूं हुआ कि जब जिले का एस पी और जिले का ट्यम हत्या कराने के लिए लगाओ और अंदर ब्रमाशों से मिलकर हत्या कराने के लिए बात कर रहा और एक एस यू के लोग SP और DM साब के साथ अंदर जाते हैं और पिस्टल देने की बात करते हैं खाने में जहर देने की बात करते हैं तो आप समझ सकते हैं कि जब रच्छकी भक्चक बना हुआ है तो बस बचाने वाला तो वो अल्ला है और वही बचा रहा है इस विशह में बताया उन्होंने नाम बताया है SOG के यहां प्रभारी है मयंग चंदेल उनका SP साब का DM साब का और इस सब को लेकर हम माननी उच्छितम ने आले में भी जाएंगे और कानून का सहरा लेकर हम अपनी लडाई लड़ेंगे और इस तरह से एक निर्वाचित विधायक मैं तो कहता हूँ विधाय है छोड़ दीए वह सीनियर सिटिजन है इस देश के नागरिक है और यह यह उनके लिए गौरव की बात है हम लोगों के लिए लेकिन उसके बावजूद जो मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है वह सबसे दुर्वागी पूर बात है और यह सरकार बहुत जल्म कर चुकी सब्सक्राइब अच्छा है तो उनके साथ फोर्स के साथ एसुजी के प्रभारी जाते हैं बिश्टल लगाके कौन तलाशी लेगा उनकी कोई किसी की हिम्मत है कि तलाशी ले ले अरे दबाव तो इतना है कि जो बात मैं बोल रहा हूं यह भी चलेगी कि नहीं चलेगी अभ कर रहा हूं गुजारिश कर रहा हूं कि मेरी बात को आप एजिटिस दिखाईए ताकि यह चीज़े लोगों के सामने आए और मेरे फादर ने नाम लेकर बताया कि किस तरह से उनके हत्या की प्लैनिंग की जा रही है ताकि वो लड़ ना सके चुनाओं और आगे के लिए व इसमें तीन लोग फाइल है सुबाश ठाकूर बिजेश सिंग और दाउद इबराहीम और उसके विरुद मेरे पापा तो उन्होंने अडैक लिया था उसके विरुद पापा चश्मदीद गवा गायल गवादे मात्मा और वो गवाई दे देंगे तो क्या होगा इसलिए यह सारा कूकम रचा जा रहा है लेकिन मेरा मानना है और हम सबका ही मान है कि मारने वाले से बहुत बढ़कर है बचाने वाला है और अल्ला ही मोत और जिन्दगी का मालिक है